ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Zee Uttar Pradesh उत्तराखंड के इस मंच उड़ान पर। और इस कार्यक्रम को अब हम आगे बढ़ाते हैं, अपने अगले पैनल की तरफ हम बढ़ते हैं। और इस राउंड में हमारे साथ मंच पे हमारा साथ देने के लिए मैं बुलाना चाहूंगी सबसे पहले spicy sugar by Poonam, Poonam Sachdeva को, जो फाउंडर हैं स्पाइसी शुगर बाय पूनम की। In between can we play the AV please?
शुरू से ही एक बहुत ही उज्जवल छात्रा, उन्होंने आगरा विश्वविद्यालय से स्नातक बीएससी बैचलर ऑफ साइंस किया। वो एक प्रेरक वक्ता और एक यूट्यूबर हैं। लोग वास्तव में उनकी बातें सुनना पसंद करते हैं। वो एक क्लब के संस्थापक भी हैं, जिससे उन्होंने ज्ञान प्राप्त करके और हर महीने कुछ नया सीखकर अंदर और बाहर महिलाओं की सुंदरता को बढ़ाने के इरादे के साथ शुरू किया। वो शख्स से शख्सियत तक के नाम से एक ऑनलाइन शो की मेजबानी भी कर रही हैं और हाँ, वो सामाजिक रूप से कई संगठनों से भी जुड़ी हुई हैं।
Thank you so much. जोरदार तालियां हो जाएं पूनम सचदेवा जी के लिए। और अब मैं आगे बढ़ते हुए मंच पर बुलाना चाहूंगी डॉक्टर समीर भाटी को, founder and director of Star Wellness and Care Foundation. Please join us. Oswal Books and Learning Private Limited के founder and MD Naresh Jain ji, please join us. In between can we play doctor Sameer Bhati's AV?
Doctor Sameer Bhati Star Wellness and Care Foundation के संस्थापक और Star Imaging and Path Lab के निदेशक और टीकाकरण जागरूकता समिति के सदस्य हैं। हेल्थ केयर उद्योग में 21 सालों की सेवा का अनुभव होने के बाद वो एक हेल्थ केयर उद्यमी और प्रबंधन गुरु हैं। उन्होंने स्किल इंडिया अभियान के तहत युवा छात्रों को आत्मनिर्भरता प्रदान करने वाले Star Education and Training Institute की भी स्थापना की है।
Can we start?
Poonam ji के लिए खास तौर पे ज़्यादा तालियां। अब जाहिर है कि she is so well turned out, so wearing a beautiful sari. I haven't seen such big polka dots in my life. But, uh, ये, uh, this very interesting what you are doing.
Thank
Tell me something about what you are involved with. क्या कर रही हैं आप? स्पाइस एंड शुगर जो है, uh, मैं स्पाइसी शुगर के बारे में पूछ रहा था तो समबडी गेस्ड इट, बोला जरूर स्पाइस और शुगर को लेके कुछ कर रही है।
you. Yeah.
मैंने कहा that's impossible.
Yeah, no, it's a
It's a
Looking at her,
club. It's a club.
request, it's a request. Uh, अभी हमें एक और एवी प्ले करना बाकी है, उसके बाद we can take her answer.
बाकी है, okay, Okay.
Can we have the AV?
हाँ चलिए दिखाइए।
प्रकाशन उद्योग में अपनी एक अलग और बड़ी पहचान बनाने वाले ओसवाल बुक्स के प्रबंध निदेशक नरेश जैन, जिनको प्रकाशन के क्षेत्र में 40 वर्षों से ज्यादा का शानदार अनुभव है। दिल से एक शिक्षाविद, ओसवाल पुस्तकों की अद्वितीय सफलता के पीछे प्रेरणा शक्ति, छात्रों की जरूरत की गहराई से समझ, उनकी उल्लेखनीय उपलब्धियां और विशाल अनुभव उन्हें पूरे प्रकाशन समुदाय के लिए एक प्रेरणा बनाता है।
Thank you so much. Now over to you.
Okay Poonam ji, Poonam Sachdeva ji, ये बताइए स्पाइसी शुगर्स के बारे में, how is it, is it only Agra specific या इसका प्लेटफॉर्म इससे बड़ा है?
या एक्चुअली ये क्लब मैंने बनाया, मेरे माइंड में ये था कि a woman should be a perfect balance of spice and sugar. I mean मिठास भी होनी चाहिए, थोड़ा तीखा तीखापन भी होना चाहिए, एंड आई मीन uh, कि एक हम्बलनेस भी होनी चाहिए, नॉलेज।
तीखापन भी। आप जब आपके आप जब कहती हैं ती, नहीं, आप जब कहती हैं तीखापन होना, जैसे शुगर आई अंडरस्टैंड, तीखापन से आपका क्या तात्पर्य है?
तीखापन से मेरा मतलब sharp mind.
Sharp mind, sharp mind.
या या एंड uh, इसके बारे में बताने से पहले मैं थोड़ा पीछे जाना चाहूँगी अपनी लाइफ के बारे में।
जी जी। औरत अब पीछे नहीं जाने वाली, औरत सिर्फ आगे बढ़ेगी अब।
<laughs> नहीं, बिल्कुल आगे ही जा रही है और यह हमारे लिए गर्व की बात है।
जी जी
अ, अपनी स्टोरी बताना चाहूँगी। व्हेन uh, मैं छोटी थी तो पापा का बहुत था शौक कि वो खुद डॉक्टर नहीं बन पाए तो बेटी को डॉक्टर बनाएंगे, जैसा कि होता है पहले के ज़माने में यही होता था कि बेटी है तो डॉक्टर बना दो, बेटा है तो इंजीनियर बना दो।
हाँ।
So but somehow I was not interested because I was totally into dramatics and debates. But शादी जल्दी हो गई एज uh, uh, प्यार हो गया था।
हाँ।
तो <laughs> I was just 18 years old when I got married and उसके बाद में शादी हो गई, बच्चे हो गए।
Did when you got married at 18, did it add spice and sugar into your life or did it take away the spice?
या No, not at all.
<laughs> हाँ, नहीं कभी होता है ना, because you want to explore life, और मैरिज लाइफ की अपनी एक लिमिटेशंस होती हैं, हाँ, उसमें कहीं ना कहीं एम्बिशन जो है दब जाता है।
Do you think so? <laughs> जी, या यस ऑफ कोर्स, बिल्कुल, लेकिन मौका नहीं छोड़ती थी जहाँ भी मिलता था। ले, आ, मेरी life otherwise it was a happy go family and touch wood I am blessed with everything.
हम्म हम्म
I never thought, मुझे लगता था ज़िंदगी यही है और ऐसे ही कटनी चाहिए। uh, बच्चे हैं, सब कुछ है, what I want more. And I was really enjoying my life. मेरी लाइफ का टर्निंग पॉइंट आया था 2014 में, uh, जब uh, केबीसी में मुझे मौका मिला पहुंचने का।
जी अच्छा।
या एंड uh, ये मेरा सपना 2000 से था जब ये प्रोग्राम शुरू हुआ था। 14 साल 14 साल के इंतज़ार के बाद I was like Agra से मुंबई का सफ़र मैं तय कर गई, लेकिन फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट से हॉट सीट के 10 कदम नहीं चल पाई, स्पीड कम रह गई। देयर वॉज अ डिप्रेशन, इतनी तकलीफ, इतना दुख मैं बता नहीं सकती शेखर जी। मैं आकर एक महीना बहुत ज़्यादा, मतलब I was टोटली डिवास्टेटेड कि ये मेरे साथ क्या हो गया।
अच्छा। डिप्रेशन में चली गई।
चौदह साल से सपना था मेरा मिस्टर अमिताभ बच्चन के साथ ये करूँगी, वो करूँगी, ये बातें होंगी, और इतना पढ़ के गई थी, सब बेकार गया। Then I felt after a month कि नहीं, ज्ञान कभी व्यर्थ नहीं जाता, and this is not the end, I can do so many other things. तो मैंने अपने आगरा सिटी में बहुत से क्विज प्रोग्राम्स करे, बिकॉज पढ़ा बहुत था उस टाइम पर, तो लगा कि नहीं आई शुड डू.
अच्छा।
तो वो क्विज प्रोग्राम किए, फिर कुछ मीनिंगफुल इवेंट्स करे, उसको करते करते 2019 में आकर I made Spicy Sugars Club, जिसमें कि हर महीने अलग फील्ड के एक्सपर्ट को बुलाना, जिससे कि हमारी लेडीज़ को कुछ नॉलेज मिल सके। You know क्या है कि लेडीज़ को ना किटीज़, कार्ड्स पार्टी और गॉसिपिंग, इन सब में इंटरेस्ट ज़्यादा होता है, <laughs> सॉरी, बट आज की महिला बहुत बदल रही है। इसके साथ मैं ये भी कहना चाहूँगी, तो मुझे कुछ था कि हर बार क्या है कि जब हम बोलते हैं वही सुन बोलते हैं, जब हम सुनते हैं तो हम हर बार कुछ नया सीखते हैं, नया सुनते हैं। यही सोचकर हमने हर महीने अलग-अलग फील्ड से बहुत से एक्सपर्ट्स को बुलाया, जिसमें कि न्यूट्रिशनिस्ट हो गए, acid attack survivor, transgender and actors भी आ चुके हैं, अनूप सोनी जी आ चुके हैं, um, uh, इनका जूही बब्बर का प्ले है आपकी सैयारा, वो स्पाइसी शुगर्स ने आगरा को दिया।
हम्म। हम्म, हम्म। जी।
एंड दिव्या दत्ता आई थी अभी हमारे इनॉग्रल सीजन फोर में।
हम्म।
एंड uh, उसके अलावा हम लोगों ने अभी एक इंटरैक्टिव ड्रमिंग सेशन कराया था, which was really something very different.
जी।
So we are trying कि हम सोसाइटी को कुछ दे सकें, लेडीज़ को कुछ नया दे सकें, एटलीस्ट जब वो घर जाएं तो उन्हें लगा लगे कि वो कुछ सीख कर जा रही है।
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी कल्पना है और मेरे ख्याल से बहुत अच्छा प्रयास है कि आपने महिलाओं के बारे में इतना सोचा है। मैंने कहा कि शादी के बाद अक्सर ऐसा होता था कि जो एम्बिशियस महिलाएं होती थी, जो बहुत कुछ सोच के आई थी कि मुझे ये करना है, वो करना है, कभी-कभी एक ऐसे दायरे में बंद जाती थी या बांध दी जाती थी जहां वो अपने एम्बिशन को या अपने शौक को, अपने हॉबीज़ को, बहुत सारी चीज़ें जो करना चाहती थी वो करने से रोक दिया जा, जाता था उनको। वो उनको एक तरीके से पारिवारिक एक दायरे में बांध दिया जाता था और फिर वो कार्ड पार्टीज और किटी पार्टी शुरू हो जाती थी और उनका पूरा का पूरा इल्म, उनका पूरा का पूरा हुनर, उनका पूरा का पूरा टैलेंट जो है वो बर्बाद हो जाता था।
जी।
तो आपने एक पूरा एक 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 फील्ड उनके लिए खोल दिया है जहां she feels liberated, she feels happy to pursue her passion and hobbies.
बिल्कुल। जी। yes. yes.
ये बड़ी अच्छी बात है। इसके बारे में हम और आगे बात करेंगे। Will come to Sameer ji, who is the founder and director of Star Wellness and Care Foundation. आप ये बताइए कि प्रिवेंटिव हेल्थ से लाइफस्टाइल डिजीज को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, जैसा हम देखते भी हैं, अगर स्पेशली भारत की भी बात करें तो भारत में अगर ज़्यादा हमारा जो खर्चा है वो ट्रीटमेंट पे और ट्रीटमेंट की कॉम्प्लिकेशन पे होता है, जबकि प्रिवेंशन की जब हम बात करते हैं स्टार इमेजिंग और स्टार फाउंडेशन,
हाँ, और हमेशा कहा गया prevention is better than cure.
Exactly, बिल्कुल। और कोविड के दौरान हमने देखा भी कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हेल्थ हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है।
बिल्कुल,
और स्पेशली प्रिवेंशन की जब हम बात करते हैं तो जैसा मैंने बताया कि हम जब बीमार हो जाते हैं या जब कोई कॉम्प्लिकेशन हो जाती है उसके बाद हॉस्पिटल पहुंचते हैं, बट प्रिवेंशन के नाम पे हम बहुत मतलब ज़्यादा उसके ऊपर ध्यान देते नहीं, तवज्जो नहीं देते हैं।
हाँ, तवज्जो नहीं देते। जी
और स्पेशली India में जैसा अभी हम देखें तो India में पहले से बर्डन है हमारा कम्युनिकेबल डिजीज़ का। जैसा हम देखते हैं कि कोविड भी जैसा एक कम्युनिकेबल डिजीज़ थी, अभी मलेरिया, डेंगू, अभी आप ये देखिए कि जैसे मानसून चल रहा है उसके बाद काफ़ी सारी कम्युनिकेबल डिजीज़ बढ़ जाती है, ट्यूबरक्लोसिस हो गई और सब, इसका बर्डन तो है ही। पर अभी पिछले कुछ सालों में देखें तो जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है, जो जीवन शैली से संबंधित बीमारियां हैं, उसका ग्राफ काफ़ी बढ़ गया है। कम्युनिकेबल कम हो गई है, नॉन कम्युनिकेबल ज़्यादा हो गई है, सेवेंटी परसेंट के करीब। बट सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो चिंता का विषय है वो है कि अब इसमें युवा भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो रहे हैं। आप ये देखेंगे कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है, जो जीवन शैली से संबंधित बीमारियाँ, वो सिक्सटीज़ या सेवेंटीज़ में नहीं है, वो यंग लोगों में ज़्यादा है कि थर्टीज़ में, फोर्टीज़ में, इवन अब तो टीनेजर्स के अंदर भी हम देख रहे हैं ये सब सब चीज़ें।
जी जी
हम सभी तरह के रिकॉर्ड क्रॉस करे जा रहे हैं कि हम डायबिटीज़ की कैपिटल बन रहे हैं, हम हार्ट डिजीज़ की कैपिटल बन रहे हैं, हम हाइपरटेंशन की कैपिटल बन रहे हैं। अभी आईसीएमआर ने कोविड के बाद जो एक रिसर्च निकाली है, उस रिसर्च में बिल्कुल क्लियर आया है कि चार गुना ज़्यादा डायबिटीज़ बढ़ गई है, ब्लड प्रेशर बढ़ गया है।
हम्म
इवन स्पेशली हम हिंदुस्तान के अंदर देखें तो ओबेसिटी, ओबेसिटी भी एब्डोमिनल सबको आप देखेंगे कि वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है।
हम्म
तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं इशारा कर रही है कि हमारी जो जीवन शैली है उसमें बदलाव करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इसी के लिए
पोस्ट पोस्ट कोविड कितना फर्क आया है लोगों की सेहत में? और बहुत सारी अटकलें भी लगाई जा रही हैं, बहुत ज़्यादा कुछ कंजेक्चर्स भी हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि वैक्सीन की वजह से बहुत नुकसान हुआ है, कुछ एयर बबल चला गया है, कार्डियक अरेस्ट ज़्यादा हो रहे हैं, डायबिटीज ज़्यादा हो रही है। Is it true?
हाँ, सो देखिए इसमें पोस्ट कोविड अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं उसने हमारी इम्यूनिटी के ऊपर तो असर डाला डाला है, बट सबसे ज़्यादा जो उसमें चीज़ देखी गई है, ख़ास तौर पे युवाओं की बात करें, जीवन शैली के अंदर काफ़ी ज़्यादा बदलाव आया है। लॉकडाउन के टाइम आप ये देखिए घर पे वर्क फ्रॉम होम कल्चर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था। इसके अलावा कहीं ना कहीं आ, कुछ तो इफ़ेक्ट बॉडी पे डेफिनेटली उसका रहा है।
हम्म
और सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट अगर मैं देखूँ तो ऐसा नहीं है कि कोविड के दौरान, कोविड से पहले भी ये सब चीज़ें चल रही थी, बट हाँ डेफिनेटली कोविड ने उसको और ज़्यादा ट्रिगर कर दिया।
हाँ, पहले भी बिल्कुल।
बट मल्टीपल फैक्टर्स है कि आपका खान पान, आपका स्ट्रेस, स्ट्रेस एक काफ़ी बड़ा फैक्टर है अगर हम बात करें, साइकोसोमेटिक काफ़ी बड़ा फैक्टर है, सोशल स्ट्रेस एक बहुत ही बड़ा फैक्टर है, पोल्यूशन एक बहुत बड़ा फैक्टर है।
हम्म
तो मल्टीपल फैक्टोरियल है, मल्टीपल फैक्टोरियल डिजीज़ है।
हम्म
बट सबसे ज़्यादा अगर ओवरऑल देखें युवाओं में, तो युवाओं में सिगरेट स्मोकिंग और सबसे ज़्यादा अगर मैं डाइट की बात करूं, जंक फूड की, क्योंकि आ, हमारी अगर आ, हम देखते हैं इंडियंस में स्पेशली हम लोगों के जेनेटिक्स इस तरह की है, हमारी जो वेसल्स है जो हार्ट को ब्लड सप्लाई करती है वो कंपेरेटिवली थिन होती है अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज़ के मुकाबले देखें तो, इसलिए हम प्रोन हो जाते हैं दस साल पहले हार्ट अटैक के। तो अगर हम उनका खाना खाएंगे, जैसा कि अब हम बहुत ज़्यादा वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करते हैं, जंक फूड, प्रोसेस फूड ये बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो इस वजह से फिर ये जो कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ है ये भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है और यंग हार्ट अटैक के केसेस भी हम काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं।
जी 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 हम्म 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 ये घर घर हम डायग्नोस्टिक केयर कैसे पहुंचाएं? How is it possible?
देखिए, घर घर डायग्नोस्टिक सेंटर, डायग्नोस्टिक सर्विसेज पहुंचाने के पीछे अभी जैसा कोविड के दौरान भी देख रहे थे कि हम लोग प्रेफर करते हैं स्पेसिफिकली शहरों के अंदर कि उनको घर पर ही ये सहूलियत मिल जाए, वो हॉस्पिटल स्पेशली डायग्नोस्टिक के लिए ट्रैवल करने से बचते हैं।
Hmm hmm
तो इसके लिए अभी स्पेसिफिकली हमारा जो स्टार फाउंडेशन है, स्टार इमेजिंग है, वो होम केयर सर्विसेज उसने शुरू की है कि घर पे बेसिक डायग्नोस्टिक सर्विसेज सभी तरह की उपलब्ध हो जाए, जिसमें routine blood test, x-ray, even tele consultation, साथ के साथ tele consultation, mental health consultation, इस तरह की सर्विसेज भी उसके अंदर एड ऑन होगी। आपका general duty assistant, nursing assistant और स्पेशली एल्डरली लोगों के लिए, और एल्डर शहरों के अंदर भी बात करें तो एल्डरली लोग बहुत सारे ऐसे हैं जिनके बच्चे बाहर रहते हैं, तो उनको ख़ास तौर पे इस तरह की सर्विसेज की ज़रूरत पड़ती है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने ये home care at home, home care at diagnostic की हम लॉन्च कर रहे हैं।
Naresh Jain ji, आपसे पूछना चाहूंगा, founder and MD Oswal Books and Learning Private Limited, क्या इसके बारे में ज़रा हमें बताएं पहले ओसवाल बुक्स के बारे में, and then I will ask you what were the primary challenges that you faced in establishing Oswal Books.
तो ओसवाल बुक्स एक पब्लिशिंग कंपनी है और we publish books for the educational books.
जी हाँ।
for K twelve and entrance exams.
हाँ,
जितने भी एग्ज़ाम्स बच्चों के होते हैं, C B S E, I C S E board या ऑल एजुकेशनल बुक्स ये पब्लिश करते हैं हम लोग।
educational books ज़्यादा है
और अच्छी बात यह है कि हम छोटे शहर में बैठ के और दिल्ली वाले मेन इसमें दिल्ली डोमिनेट करता है, but we are dominating them from sitting in Agra.
हम्म हम्म
ये हमारा खास बात है इसकी।
आपका जो लोगों से जो फीडबैक मिलता है, खासतौर स्टूडेंट्स पे या जो आपकी किताबें पढ़ते हैं, कभी ऐसा हुआ कि किसी रीडर के फीडबैक ने आपके डिसीजन या डायरेक्शन को बदल दिया हो?
देखिए, फीडबैक तो टाइम टाइम से मिलते रहते हैं, टीचर्स के भी आते हैं, प्रिंसिपल्स के आते हैं, बच्चों के आते हैं।
हम्म
लेकिन एक बार एक बच्चे का आ, हमारे पास फीडबैक आया कि सर ये जो बुक्स आप बनाते हैं ये प्रिंट स्टाइल में होते हैं, क्या हमें हैंड रिटन जो टॉपर्स आंसर्स देते हैं, जिस टाइप से आंसर लिखते हैं, क्या आप इस टाइप से हमें कुछ दे सकते हैं?
हम्म हम्म
Then we approach the toppers student और उनसे हमने हैंड राइटिंग में आ, हमारी सारी बुक्स में जो हमारी मेन बुक्स है उसमें हैंड राइटिंग में जैसा आंसर उसने लिखा है वो प्रिंट करके हमने उनको लगा के दिया, तो वो कनेक्ट कर पाते हैं कि we are they are connecting themselves.
जी जी। हम्म
एक प्रिंट फॉर्म में देना, एक हैंड रिटन देना, मतलब ज़्यादा पोर्शन नहीं होता है, some pages are, some question and answers are in hand written form.
जी जी जी। पूनम जी, आपसे अगला सवाल ये पूछना चाहूँगा कि जब कोविड आया तो उस दौरान जो है उसने हर किसी की ज़िंदगी को किसी न किसी तरह से प्रभावित किया, चाहे अच्छे तरीके से बुरे तरीके से, हर के व्यवसाय को भी प्रभावित किया, और कुछ लोगों ने इसका इस्तेमाल जो है एक अवसर के रूप में किया और सही तरीके से किया, क्योंकि as they say every cloud has a silver lining, कहीं ना कहीं बुरी चीजों में भी एक अच्छाई छिपी हुई है, उसको आपको पहचानना है कि इस आपदा की घड़ी में भी हम इससे क्या सीख ले सकते हैं। तो इस दौरान में जब कोविड था, आपने इस अवसर का कैसे इस्तेमाल किया?
जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो जो मुझे फेलियर मिली थी केबीसी के टाइम, तो वो एक चिंगारी तो बन चुकी थी, अंदर जल चुकी थी, वो तब तक आग बन चुकी थी पूरी तरह से, मुझे खुद भी नहीं पता था।
हम्म हम्म
तो तब मुझे बैठना गवारा नहीं था, तो शायद वो जो कोविड टाइम था वो मेरे लिए एक ब्लेसिंग भी रहा, because I got a lot of time.
जी।
तो मैंने उस टाइम में लिखना शुरू कर दिया, जैसे मैं छोटी-छोटी वीडियोस बनाने लगी, क्योंकि पहले मुझे शौक था डिबेट्स का और ड्रामेटिक्स का, तो वो सारे जैसे शौक, वो हुनर, जो टैलेंट्स थे ना, जैसे बाहर निकल कर आने लगे।
हम्म हम्म
सो, मैंने लिखना शुरू किया, छोटी-छोटी वीडियोस तब मैंने फेसबुक पर डाली। देन आई फेल्ट कि नहीं, मैं इमोशंस, फीलिंग्स, पॉजिटिव थिंकिंग और कैसे लेट गो किया जाए बातों को, और बहुत कुछ, इतना सब कुछ good bad black white black and white सब कुछ चल रहा है हमारे सराउंडिंग्स में।
जी।
तो और उस टाइम पर मुझे लगता है सबको मेंटल हेल्थ भी सबकी डाउन जा रही थी, तो वो सब सोचकर मैंने यूट्यूब चैनल बना दिया उस टाइम पर, दिल से दिल की बातें, और वहाँ मैंने अपनी बातें, अपनी दिल की बातें शेयर करना शुरू कर दिया। और आज उसमें करीब एक लाख चालीस हज़ार के करीब सब्सक्राइबर हो चुके हैं। इंस्टाग्राम पे मेरे करीब thirty eight, thirty nine thousand हैं। एंड ये बोलना ज़रूरी नहीं है कि कितने सब्सक्राइबर हैं, मेरे लिए ये ज़्यादा मैटर करता है कि मैं अगर किसी
हाँ। हालांकि आज की जिंदगी में ये मेरे इतने सब्सक्राइबर, मेरे इतने लाइक्स हैं, है ना, इतने लोगों ने देख।
जी जी, इससे ज़्यादा मेरे लिए मैटर करता है कि अगर मैं किसी की लाइफ में मेरी बातें अगर थोड़ा सा भी पॉजिटिव बदलाव लाती हैं तो ये मेरी लाइफ जो है धन्य सफल हो गई।
हम्म। आप लोगों को बहुत अच्छी बात है। और आप लोगों को क्या लगता है, would you, first of all would you like to call yourself a social media influencer?
या can yes yes
हाँ, आप कहना चाहेंगे। पर साथ में साथ ये भी आप, अ, मेरे बात से शायद इत्तेफाक रखेंगे और आप सब भी शायद, अ, कि सोशल मीडिया कहीं ना कहीं इंफॉर्मेटिव भी है, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा न्यूसेंस भी बनता जा रहा है, बहुत ज़्यादा।
that's so true, that's so true,
उसमें तरह तरह के विचित्र लोग अजीबो गरीब हरकत करके डालते रहते हैं। उसमें, उसमें जो मीनिंगफुल चीजें हैं वो भी कभी गुम जाती हैं या बेमानी लगती है।
exactly. वो कहीं
लोग कहते हैं यार हटाओ यार, सब दुनिया भर के लोग यहाँ फिलोसफी झाड़ते रहते, दुनिया भर की उलूल जुलूल हरकत करते रहते हैं, वो हमें देखना ही नहीं है।
जी बहुत बहुत ज़्यादा।
आप, आपने कभी ऐसा फेस किया है चैलेंज?
आई फील लाइक कि गॉड ये देखो ज़रा इतनी बकवास वीडियो जिसमें वो क्या वो गाने गा रहे हैं, वो ऊट पटांग हरकतें हो रही हैं और मिलियंस में व्यूज हैं और हम <laughs> कहाँ रह जाए।
कुछ उठ मतलब एक महिला, मुझे ऐसा कहने नहीं चाहिए, वो रोज कपड़े उतार के आ जाती हैं।
Exactly, which is really
आप, आप, मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन उनके इतने फॉलोअर्स और दुनिया भर के लोग उनके पीछे भागे जा रहे हैं।
yes, everybody knows, everybody knows,
तो ये किस तरह का हिंदुस्तान बन गया है या इंसानियत किस मकाम पे आ गई है कि जहां लोग ऊटपटांग हरकतें करते हैं, बेवकूफ़ी वाली हरकतें करते हैं, गैर जिम्मेदाराना काम करते हैं, उसके पीछे लोग जो हैं वो तबाही मचाए हुए हैं और, और, और जो लोग अच्छा कुछ कहना चाहते हैं वो कहीं बेचारे गुम हो जाते हैं, उनके चार लाइक्स आते हैं क्योंकि अच्छी बातें कोई सुनना ही नहीं चाहता।
exact exactly, ये बहुत दुख की बात।
तो कितनी दिक्कत आपको पेश आती है to just you know put your points across?
या आई मीन मुझे भी शुरू में लगा, मैंने, मैं एक्चुअली क्या है कि मैं खुद को इम्प्रूव कर रही हूँ, मैं ना अब इधर देख रही हूँ ना मैं उधर देख रही हूँ।
जी।
या ये ज़रूर कोशिश रहती है कि कोई अच्छा कर रहा है उसको सुनती ज़रूर हूँ, पॉडकास्ट ज़रूर सुनती हूँ और उनसे कुछ सीखने की कोशिश करती हूँ जिससे कि यस मैं भी कुछ बेटर कर सकूँ।
हम्म, हम्म,
मैं बुक्स पढ़ती हूँ, मैं नॉलेज गेन करती रहती हूँ। मेरा मेन पर्पस खुद को किसी ना किसी रूप में इम्प्रूव करने का है। मैंने देखना बिल्कुल छोड़ दिया है what they are doing. In fact मेरा नोटिफिकेशन हर चीज़ का बिल्कुल बंद रहता है।
हम्म, हम्म।
मेरे मोबाइल पे कोई ऊपर कोई मैसेज नहीं आता, वो मेरे ऊपर है, मैं उसे अपना गुलाम बना के रखना चाहती हूँ मोबाइल को। मैं नहीं चाहती कि मैं कुछ भी देखूं और डिस्ट्रैक्ट हूँ।
मैं मोबाइल के गुलाम बन, हाँ, because it's it's becoming you know a very big nuisance as I said before कि आदमी इसके बगैर अब ऐसा लगता है कि मतलब ये एक इंडिस्पेंसिबल चीज है।
या
आदमी बीवी घर में भूल जाता, मोबाइल नहीं भूलेगा, मोबाइल के बगैर वो बेचैन हो जाता है।
exactly, that's so true.
मोबाइल अगर चला गया ऐसा लगता है उसकी जागीर लूट गई, उसका उसकी शख्सियत खत्म हो गई, वो बीमार पड़ जाता है।
एक फैमिली सीरियसली
एक कहने लगा मुझे सपने में भी, बल्कि मुझे भी आता मेरा मोबाइल खो गया, मेरा मोबाइल खो गया। ऐसा इतना डिपेंडेंस क्यों हो गया है इन इन सारी चीजों पे?
बहुत
आपको क्या लगता है?
क्या है कि
तो ये इस बीमारी को हटाने के लिए भी आप कुछ कर रही हैं कि नहीं?
नहीं, इसके ऊपर भी मैंने कुछ वीडियोस तो ज़रूर बनाई हैं कि थोड़ा सा हमें टाइम जो है वो उस पर लेस स्पेंड करना चाहिए, लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा मिलना चाहिए।
हम्म
लेकिन उसमें भी है कि आप जिन लोगों से मिल रहे हैं वो कहीं टॉक्सिक पीपल ना हो, अपने जो आपके जिनके साथ में आपकी वेवलेंथ मिलती है उनके साथ मिलें और uh, कुछ ना कुछ क्रिएटिव करेंगे ना अगर आप, तो आप अपने मोबाइल की तरफ कम देखेंगे।
हम्म
मैं तो लेडीज़ के लिए भी यही बोलती हूँ कि
समीर भाटी साहब, आप बताएं कि इसका कोई इलाज है, कोई कोई प्रिवेंटिव कोई चीज है <laughs> ऐसा कुछ है आपके हेल्थ केयर उसमें?
देखिए, जैसे हम बाकी एडिक्शंस की बात करते हैं तो डेफिनेटली मोबाइल भी एक एडिक्शन है, बट इसमें कुछ चीज़ें समझनी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी
कई बार हम बच्चों के लिए कहते हैं कि बच्चे भी बिना मोबाइल के खाना नहीं खाते हैं, तो हमेशा जब भी ऐसा कुछ करना है तो शुरुआत अपने आप से करनी है। अब इसको अगर थोड़ा सा इसके ऊपर काम करना है, शुरुआत एटलीस्ट रात को सोते टाइम तो हमें उसको नहीं देख के सोना है, क्योंकि अगर आप कुछ भी नोटिफिकेशन देखते हैं, सोशल मीडिया पे जाते हैं रात को, तो फिर वो रात को आपकी जो नींद है उसमें, क्योंकि रात को हमारा मेलाटोनिन, हाँ, हार्मोन सिक्रेट होना।
हाँ, हाँ, उसमें खलल खलल पड़ती है। लोग तकिए की तकिए की जगह मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, उसी पे सो जाते हैं।
दूसरा, अगर रात को सो रहे हैं, बीच में अगर आप फिर से मोबाइल देखेंगे और फिर से आपने कुछ नोटिफिकेशन देखा, फिर से कुछ कर लिया, फिर आप स्टिमुलेट हो जाएगा आपका वही मेलाटोनिन हार्मोन।
ब्रश करने से पहले मोबाइल
आप
और कितना रेस्टलेस हो गया इंसान।
उठता है।
आपने देखिए घड़ी घड़ी वो देख रहा है, अपना ट्विटर देख रहा है, इंस्टाग्राम देख रहा है, नोटिफिकेशन देख रहा है, व्हाट्सएप, उसका ध्यान अभी भी मैं देख रहा था कि यहाँ आप लोग इतनी जरूरी बातें कर रहे हैं, वो मोबाइल पे लगे, मोबाइल देख रहे हैं।
एग्जैक्टली,
लोग मूवीज देखने जाते हैं, वहां मोबाइल देख रहे हैं, मतलब बाथरूम में मोबाइल लेके बैठे हुए हैं, मतलब क्या हो क्या गया है।
रील्स।
सबसे बड़ा सोर्स ऑफ इन्फेक्शन यही है। अगर हम आजकल कह रहे हैं ना पेट की बीमारी,
बहुत, ये सबसे बड़ी बीमारी है आज की डेट में, सबसे बड़ी बीमारी है। लोगों को शायद एहसास नहीं हो रहा है, when it would take its toll it would be too late by then. और हम लोग इस दिशा में सोच नहीं रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो एक जिन्न की तरह बन गया है और वो एक ऐसा फ्रैंकनस्टाइन बन गया जिसके हम सब गुलाम हो गए। अब तो एआई आ रहा है, अब तो जीपीटी चैट, ये वो दुनिया भर के मतलब ऐसी ऐसी चीजें आ रही हैं जहां खुद इंसानियत परेशान है, अब वो कह रहे हैं तो ढूंढ रहे हैं कोई एक, एक तरीका जहां इसको अब रोका जाए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को रोका जाए, वरना इट टेक ओवर ह्यूमैनिटी। हम लोग सब इसके गुलाम हो ही चुके हैं और हो भी जाएंगे। गाड़ी में बैठते हैं जीपीएस ऑन करते हैं, गाड़ी में बैठते हैं ये देखना है वो देखना है, कहाँ ट्रैफिक जाम है, कितने देर में यहाँ पहुंचना है वहां पहुंचना है। कुछ अच्छाइयां हैं, लेकिन उसके साथ we are so dependent on it, इतने आश्रित हो गए कि कहीं ना कहीं हम सब उसके गुलाम हो गए। तो ब-, इसका, इसका डायग्नोसिस और किया जाए, लोगों को बताया जाए, उसके राइट टेस्ट भी बताया जाए, प्रिवेंटिव मेजर्स भी बताएं और इसका प्रोग्नोसिस भी बताएं कैसा है।
बिल्कुल बिल्कुल और बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे मुझे लगता है कि कभी कभी इससे भी एक व्रत लेना चाहिए, चाहे दो घंटे का सोच लें, चार, ज़्यादा लंबा ना लिया जाए कि टू घंटे का मेरा जो है मैंने इसको उठाना भी नहीं है।
जी जी
अपने दृढ़ निश्चय पे हम आ, जैसे अगर डिनर टाइम पे सब बैठे हैं तो कोई भी नहीं उठाएगा फ़ोन, सभी लोग अपना साइड में रखेंगे।
बिल्कुल।
हम थोड़ी थोड़ी कोशिशें अपने घर से स्टार्ट कर सकते हैं।
बताइए, इतना ये जहर बन चुका है कि लोग अब खुश होते हैं कि मैंने अपने आप को डिटॉक्स किया, पता है आज मैंने मोबाइल इस्तेमाल नहीं किया, आज मैंने खाने के वक्त जो है मोबाइल रख दिया और अपने माता-पिता से बातें की, बहन से बात की, वरना मतलब एक टेबल पे बैठ के लोग एक दूसरे को मैसेज करते रहते हैं, तो देखो पापा नाराज हो रहे हैं, वो देखो मम्मी तो आंखें दिखा रही, वो ये सब करते रहते हैं बैठ के, और एक दूसरे को फोटो भेजते रहेंगे, शेयर करते रहेंगे।
जी एग्जैक्टली। और वो एक जोक है,
मतलब कम्युनिकेशन जो है, ह्यूमन कम्युनिकेशन, वो absolute, it has come to a not, it has come to a zero. तो मैं इससे ही आपका मतलब, अ, शायद आपको इनकॉन्सिक्वेंशियल लगे, लेकिन, अ, जैन साहब मैं आपसे कहना चाहूंगा कि इस पर भी एक किताब निकालिए ताकि लोग पढ़ें और बताइए, क्योंकि, अ, विस्तार से बताइएगा तो पढ़ेंगे लोग, उसको इलस्ट्रेट कीजिए, बताइए क्या क्या इससे नुकसान है।
प्रयास करेंगे साहब, आपसे सहयोग लेंगे और बना सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
जी जी,
Will definitely make some book.
आप बताइए कि एजुकेशनल जो बुक्स निकालने में कठिनाइयां आती हैं एज अ पब्लिशर, और या तो आप चाहेंगे कि आप बेस्ट सेलर्स की ओर जाएं, या जो नॉवेल्स जो सेल करते हैं, या जो you know that caters to a wider audience उसकी तरफ जाएं, यहाँ आपको नुकसान होता है, लेकिन चूंकि आपका एक सामाजिक दायित्व है, एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उस तो उस तहत आपको लगता है कि जो बीड़ा आपने उठाया उसी को लेके आगे बढ़ते जाएंगे।
देखिए, इसमें पब्लिशिंग में बहुत लाइंस होती हैं, जैसे मेडिकल की लाइन अलग है और लॉ की बुक्स अलग होती हैं। तो हमने एक लाइन ये एजुकेशनल की शुरू से की हुई है, तो we are we are commanding this line, और इसी को हम जितना बेटर कर सकते हैं, परफेक्शन की ओर कोशिश करते हैं, और इसी की ओर हम लोग काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म
और ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है, क्योंकि बच्चों के ऊपर मार्क्स का बहुत प्रेशर रहता है, बगैर मार्क्स के एडमिशन्स नहीं होते।
हम्म जी
तो we focus कि उनकी लर्निंग ईजी हो जाए, लर्निंग मेड सिंपल हम लोग बोलते हैं उसको, कि जितना ईजी हो जाए, क्योंकि कई स्कूलों में आजकल टीचर्स उस लेवल के नहीं होते जो पढ़ा सकते हैं अच्छी तरह।
हम्म
सब तरीके के हैं, पूरा हिंदुस्तान इतना बड़ा है, बहुत अच्छे टीचर्स भी होते हैं, कहीं हल्के टीचर्स भी होते हैं, तो उनको हमारी बुक से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, और छोटी जगह में भी बच्चे हमारी किताबें पढ़ के बहुत अच्छे स्कोर ला पाते हैं।
जी हम्म हम्म हम्म। तो ये, अ, जो बच्चे जो पढ़ते हैं आपकी किताबें और जिनको फ़ायदा होता है, वो क्या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाके भी इसको प्रमोट करते हैं, लिखते हैं ताकि अवेयरनेस बढ़े, या आप अपनी तरफ से भी करते हैं?
बहुत ज़्यादा। नहीं, हम लोग भी करते हैं और उनके रिव्यूज़ बहुत आते हैं। अमेज़न डॉट कॉम है, उस पर अमेज़न डॉट इन है, उस पर हमारे रिव्यूज़ डालते हैं, this is a very good book. Instagram और फेसबुक और बहुत तारीफ़ करते हैं हमारी सब।
तो अब ये देख लीजिए, अपने आप में शायद इसे विडंबना कह लें या विरोधाभास की, मतलब प्रिंट मीडिया को प्रमोट करने के लिए हमें <laughs> डिजिटल मीडिया की जरूरत पड़ गई है, वहां भी आ, हम लोग उस पर आश्रित हो गए।
नहीं तो हम हो गए डिजिटल मीडिया पे। इधर एजुकेशन में क्या हुआ था, ई लर्निंग वाले काफ़ी लोग आए, लेकिन बुक्स का काम रिप्लेस नहीं कर, हमें डर लग रहा था कि शायद ये लोग हमें रिप्लेस कर देंगे बुक्स को, लेकिन कोविड के टाइम में तो थोड़ी दिक्कतें आई थी, लेकिन बुक्स को रिप्लेस नहीं कर पाए वो लोग।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन डिजिटल मीडिया हमारे लिए बहुत हेल्पफुल है।
हम्म।
आज हम जहाँ कहीं भी पहुँचे हैं वो डिजिटल मीडिया प्रमोशन की वजह से ही पहुँचे हैं। आज से 12 साल 13 साल पहले तक हमारे फील्ड में रिप्रेजेंटेटिव हुआ करते थे, जो किताबें जाके बेचते थे, उधार देनी पड़ती थी, ज़्यादा डिस्काउंट देना पड़ता था। बट धीरे धीरे हमने देखा कि अब डिजिटल आ रहा है, वी शुड ट्राई डिजिटल. तो हमने डिजिटल ट्राई किया प्रमोशन इसका।
जी।
डिजिटल से जब इतना डिमांड आने लगी इसकी, तो डिस्काउंट हमने कम कर दिए।
हम्म।
And we are the only publisher जो एडवांस पेमेंट पे हम लोग बुक्स देते हैं।
जी।
मतलब बाकी पब्लिशर्स को उधार देना पड़ता है, तो हमारी बुक इतनी पॉपुलर हो गई डिजिटल मीडिया की वजह से। तो हमारा एक रेयर कंपनी ऐसी है कि हमारे पास आज की तारीख में फील्ड रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, जो कि हमारे पास आज की तारीख में जिस वॉल्यूम का काम हमारा है, कम से कम 200 आदमी हमें रखने पड़ते फील्ड के, वो सारा काम हमने डिजिटल उससे किया। तो डिजिटल का इतना फ़ायदा हुआ हम लोगों को।
भाटी साहब, आप बताइए कि स्किल इंडिया के तहत हेल्थ केयर स्किल्ड फोर्स जो है उसको कैसे तैयार करें,
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, कोविड के दौरान एक और चुनौती जो हमने देखी थी, बिल्कुल बिल्कुल, उस टाइम हम लोगों ने देखा कि हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, इवन गवर्नमेंट हॉस्पिटल में देखें, प्राइवेट हॉस्पिटल में भी देखें, तो सब चीज़ें अवेलेबल थी, इंफ्रा और भी बाकी जो इक्विपमेंट वगैरह सब, बट कहीं ना कहीं मैन पावर को लेके काफ़ी एक बड़ा चैलेंजेस था।
वर्कफोर्स कैसे? हाँ। हम्म।
और वो स्पेशली अगर हम गवर्नमेंट सेटअप में भी देखें, प्राइवेट सेक्टर में भी देखें, health care skilled man power की काफ़ी ज़्यादा कमी देखी है। और स्पेशली अगर हम वैसे देखें तो uh, लोग uh, मतलब स्किल्ड भी हैं काफ़ी, बट स्किल्ड होकर भी अनएम्प्लॉयड है।
जी।
तो इसलिए ये ज़रूरी है हमें देखना कि किस तरह की जॉब की रिक्वायरमेंट है।
अच्छा। हम्म।
स्पेशली अगर अभी मैं फ़िलहाल बात करूं तो हेल्थ केयर के अंदर काफ़ी तरह की जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ है और रिक्वायरमेंट भी है, स्पेशली पैरामेडिक्स हो गए या इस तरह की। तो इस चीज़ के लिए हमारा जो स्टार एजुकेशन है उसमें हम इस तरह के कोर्सेज़ कराते हैं, शॉर्ट टर्म वाले कोर्सेज़, कि जिसमें उनको ईजीली उनको एम्प्लॉयमेंट दिलाया जा सके, जिसके अंदर स्पेसिफिकली फ्लेबोटॉमी के ब्लड सैंपल लेने वाले कोर्सेज, मल्टी Health care worker, x-ray technician के शॉर्ट टर्म कोर्सेज, तो इन सब की जॉब की रिक्वायरमेंट भी रहती है, इजीली हम उनको एम्प्लॉयमेंट भी दिलवा पाते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो और दूसरा स्पेसिफिकली हमारी जो इन हाउस रिक्वायरमेंट है वो भी वहाँ से फुलफिल हो जाती है।
हम्म।
तो इसलिए स्पेशली ये ज़्यादा ज़रूरी है कि स्किल्ड होने से ज़्यादा ज़रूरी है कि किस तरह की जॉब रिक्वायरमेंट है मार्केट में।
हम्म।
तो उसी गैप को देखकर हाँ स्टार एजुकेशन उसी तरह के कोर्सेज डिज़ाइन कराता है, अप्रूव करता है और उनके लिए फिर कोशिश करता है कि उनको एम्प्लॉयमेंट भी दिलवा सके।
जी जी। एक बात बताइए और कि राइट डायग्नोसिस के लिए it's very important to do the right test, लेकिन कभी कभार जिन लोगों को कोई प्रॉब्लम होती है उनको they have to go through series of test to come eventually to the right test which they should have done in the first place. तो उसको सर्कमवेंट करने के लिए क्या किया जाए? How do you choose the right test for the right diagnosis?
आजकल एक फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी ऐसा हो गया कि कई बार हमने एक ब्लड सैंपल दे दिया और हमें लगता है कि हमारी सब कुछ टेस्ट हो गए।
जी
अब वो ब्लड उस पैकेज का कोई भी नाम हो सकता है, master health package, whole body health checkup, और एक ब्लड सैंपल से कैसे होल बॉडी हेल्थ चेकअप हो सकता है।
जी हाँ, हाँ। हाँ।
तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कोई अपना प्रिवेंटिव, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप कराना ज़रूरी है। चाहे कुछ भी हम कहते हैं कि नहीं हमें फिजिकली ऐसा कुछ महसूस नहीं हो रहा, हम तो ठीक लग रहा है, हम क्यों कराएँ टेस्ट, बट बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है, जैसा अभी हम पहले लास्ट पैनल डिस्कशन चल रहा था उसमें बता भी रहे थे कि जिस तरह से आजकल हमारा खाना है, हमारी लाइफस्टाइल है, ना सोने का समय है ना जागने का समय है, इतना स्ट्रेस लेवल है, इतने पोल्यूटेड इन्वायरमेंट में हम रहते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी है, तो कितने सारे हमारे शरीर के अंदर बदलाव होते हैं।
करेक्ट। हम्म।
तो इसलिए ज़रूरी है कि समय समय पर हम प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप करा लें। और ऐसा अक्सर देखते भी हैं कई बार लोग कोई और चीज़ कराने आता है और उसका कुछ और डायग्नोस बन जाता है इंसिडेंटली। तो अब राइट डायग्नोसिस की जहाँ तक बात हुई तो आ, वो कुछ चीज़ों पर निर्भर करता है कि आपकी फैमिली हिस्ट्री कैसी है, आपकी लाइफस्टाइल कैसी है, आप स्मोकर हैं, आप अल्कोहल लेते हैं, आपका सोने का जागने का समय, ये सब चीज़ों को देखकर आपकी एज के अकॉर्डिंगली, मेल फीमेल के अकॉर्डिंगली कुछ टेस्ट, सर्टेन टेस्ट डिसाइड करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
पर कुछ कुछ टेस्ट है जो सबको करा लेने चाहिए। एक एज के बाद की हम बात करें, बी पच्चीस साल या बीस साल के बाद आपको कुछ टेस्ट है, जैसे कि आप H B A one C test करा सकते हैं, एटलीस्ट जस्ट जानने के लिए कि कहीं आप प्री डायबिटीज़ की तरफ तो नहीं मुड़ रहे हैं। अभी जहां हम बैठे हैं आगरा में या अभी उत्तर प्रदेश की बात करें तो अभी जो आई सी एम आर की स्टडी आई है उसमें दिया गया है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्री डायबिटिक हैं। मतलब प्री डायबिटीज़ का मतलब ये है कि दो साल के बाद वो डायबिटीज़ की तरफ मुड़ जाएंगे। तो इस तरह का एक आप प्री डायबिटीज़ का टेस्ट करा सकते हैं।
बिल्कुल। जी जी जी।
और कई बार कईयों को, अभी ज़्यादातर मैं यूथ से जब इंटरेक्शन करता हूँ, उन लोगों का सवाल रहता है कि हम जिम जाते हैं, आजकल जिम में इस तरह के हार्ट अटैक के केसेस काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं, तो क्या ऐसी चीज़ कराएं जिससे हम पता लगा सकें कि कोई ऐसी घटना ना हो इस तरह के। तो उसके लिए स्पेसिफिकली कुछ चीज़ें ज़रूरी है।
Hmm.
आप एटलीस्ट अपनी रिस्क फैक्टर हर एक इंसान को पता होना चाहिए कि क्या वो डायबिटिक है, क्या उसका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है कि नहीं।
How, how often should one do the test?
सो, एक बार अगर आपकी ये चीज़ें नॉर्मल आ गई, आप डायबिटिक नहीं है, आप हाइपरटेंसिव नहीं है और बेसिक दो चीज़ें आपकी ये सब चीज़ें नहीं है, तो आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल्स ठीक हैं, तो फिर ठीक है, आप एक साल के बाद, दो साल के बाद करा सकते हैं।
जी हाँ,
पर अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ, आपको डायबिटीज़ भी है, आपकी फैमिली हिस्ट्री भी है कि आपकी फैमिली हिस्ट्री में यंग हार्ट अटैक है कि पचास साल की उम्र में आपके ब्रदर सिस्टर या फादर मदर किसी को हार्ट अटैक रहा है, तो उनको कुछ एडवांस टेस्ट कराने की फिर ज़रूरत पड़ जाती है।
करा सकते हैं। जी जी जी। देखिए, एक मानसिकता मैंने हिंदुस्तानियों में ज्यादा देखी है, पता नहीं बाहर के विदेश में भी होता होगा, टेस्ट नहीं करवाएँगे। क्यों? डर लगता है कुछ निकल आएगा। ये क्या बात हुई, डर लगता है कुछ निकल आएगा?
बिल्कुल बिल्कुल,
और अगर निकल आएगा, जैसे हमने पह-, पहले ही कहा, a stitch in time saves nine, prevention is better than cure. अगर निकल आएगा तो उसका क्योर कीजिए, और जब हो जाता है तो काश हमने करा लिया होता, ये हो गया होता, हम चले गए होते, उनकी बात सुन ली होती, वगैरह वगैरह। Then by then it's too late, sometimes it goes on the second, third, fourth stage, last stage हो जाता है।
पर हाँ,
तो ये अवेयरनेस कैसे लाई जाए लोगों में कि, अ, एक डायग्नोसिस बहुत ज़रूरी है, आपको जाके जांच करवाना बहुत ज़रूरी है, टेस्ट करवाने बहुत ज़रूरी है, समय-समय के एक अंतराल के बाद करवाना बहुत ज़रूरी है कि पिछले साल तो करवा लिया था, अभी ज़रूरत नहीं हो सकता है कि वो कुछ हो गया। अगर if you feeling uneasy और there is some signs the body is giving, then you must, you know go for, for, for a series of test.
बिल्कुल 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 बिल्कुल, कुछ कुछ चीज़ें जो बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जैसा आपने बताया कि लोगों का रहता है कि कुछ निकल गया तो क्या, पर इससे ज़्यादा सवाल आता है, कई जो टेस्ट कराते हैं वो कहते हैं कुछ निकला नहीं है, तो ये भी ज़्यादा सवाल रहता है कि कुछ टेस्ट कराया तो कुछ निकलना भी ज़रूरी है।
जी
तो इस तरह की चीज़ें रहती है अक्सर। बट इसमें दो चीज़ें हैं कि जैसे फीमेल की बात करते हैं तो उनको pap smear and cervical cancer के लिए जो कि बहुत कॉमन है, और मैमोग्राफी ब्रेस्ट कैंसर के लिए उनके लिए वो ज़रूरी है।
हाँ जी
और मेंस में जैसा देखें कि हार्ट डिजीज़ अभी काफ़ी ज़्यादा कॉमन है, तो एटलीस्ट वो स्ट्रेस इको वगैरह और प्रोस्टेट के इस तरह के कुछ टे, टेस्ट करा लेने ज़रूरी है जो ज़्यादा प्रिविलेंस है, जिनके केसेस ज़्यादा देखे जाते हैं।
बहुत है, प्रोस्टेट कैंसर है दुनिया में। हाँ, दो चीजें आपसे बहुत जल्दी जल्दी पूछना चाहूंगा। एक तो ये कि सोशल मीडिया की जो हम बात कर रहे थे, वहां बहुत ज्यादा क्वैक्स पहुंच गए हैं, वहां अपने सेल्फ अपॉइंटेड डॉक्टर्स हैं, नीम हकीम खतरे जान वाली बात है, वो आपको ऐसी ऐसी चीजें बता के बरगला देंगे और कहेंगे ये टेस्ट की आपको कोई जरूरत ही नहीं है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, हम बता रहे हैं लहसुन खा लीजिए, प्याज खा लीजिए, ये कर लीजिए, वो अगड़म बगड़म जो भी बोलते हैं उससे, you know, they just giving misinformation, misleading the people. उसके लिए आप लोग कुछ उसका एंटीडोट आपने निकाला है?
बिल्कुल, देखिए प्रिवेंशन अवेयरनेस हमारी कैंपेन्स इस तरह की काफ़ी ज़्यादा चलती रहती है। इवन हमारा स्कूल कॉलेजेस वगैरह में, कोर्ट्स में, सभी जगह पे, इवन पुलिस के साथ भी हमारी काफ़ी कैंपेन्स चलती रहती है।
जी हम्म
और जहाँ भी जाते हैं इवन स्कूल्स में भी कि हम वहाँ अवेयर ही करते हैं स्पेसिफिकली प्रिवेंशन के लिए। जैसे स्कूल में हमारी एनीमिया स्क्रीनिंग के ऊपर कैंपेन चलती है। और स्पेशली अभी जैसा हम देख रहे हैं कि जिस तरह की चीज़ें ज़्यादा बढ़ रही है कि जैसे यंग हार्ट अटैक, तो हम हार्ट अटैक से कैसे प्रोटेक्शन कर सकते हैं, क्या ऐसी चीज़ें ज़रूरी है, लाइफस्टाइल में कैसा मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, तो इन चीज़ों के लिए हम डेफिनेटली टाइम टू टाइम लोगों को अवेयर करते रहते हैं।
जी जी और एक बात के लिए और अवेयरनेस की जरूरत है वो कि आजकल सडनली And it is a bit sad also, और, और ये एक बहुत ही गंभीर विषय है कि लोगों का कहना है कि जिम जाने से जो है लोगों की सेहत जो अच्छी हो जाती है वगैरह वगैरह, विच इज ट्रू, पर इतने उसके बावजूद जिम डेथ्स क्यों हो रहे हैं?
बिल्कुल, देखिए इसमें जिम जाना ख़राब बात नहीं है, एक्सरसाइज करना ख़राब बात नहीं है, कहीं ना कहीं मिस इन्फॉर्मेशन या सही जानकारी ठीक नहीं है।
हाँ
ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अच्छा दिखना या फिट देखने से ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको हेल्दी रहना, ठीक रहना ज़रूरी है।
कह रहे
पर कुछ कुछ चीज़ें ज़रूर जान लें कि अगर आप कोई ऐसी हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो पहले जान लें अपनी बॉडी के बारे में कि क्या आपको कोई ऐसा रिस्क फैक्टर तो नहीं है। दूसरा, कई बार क्या होता है कि आप जिम कभी जा रहे हैं कभी नहीं जा रहे हैं, और गए तो एक दिन आप दो-दो घंटे तक एक्सरसाइज कर रहे हैं, आप पहले कोई स्ट्रेचिंग वगैरह नहीं कर रहे हैं और अचानक वार्म अप, हाँ वार्म अप नहीं कर रहे हैं एग्जैक्टली, या फिर आप बहुत ज़्यादा कोई प्री वर्कआउट कॉफ़ी वगैरह पी के आप ट्रेडमिल पे भागे जा रहे भागे जा रहे हो, तो ऐसी कुछ चीज़ें नहीं करनी है।
नहीं, वार्म अप, वार्म अप एक्सरसाइज करते नहीं, सीधा जाके सौ के जी उठा ले। <laughs> हाँ जी जी जी,
इन सब चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आई थिंक इस तरह की चीज़ों से हम काफ़ी हद तक बच सकते हैं।
thank you, thank you.
और ज़्यादातर जिम में देखते हैं हम कि प्री वर्कआउट पी लिया, हेडफोन लगा लिए और वो भागे जा रहे भागे जा रहे हैं, नींद पूरी नहीं हो रही है, स्ट्रेस नहीं, बिल्कुल।
बस बस, और कहाँ निकल जाते हैं, ट्रेडमिल पे दिल्ली से आगरा तक आ जाते हैं हेडफोन।
तो ये कुछ फैक्टर्स।
यहाँ मैं एक बात कहना चाहूँगी कि अगर वर्कआउट कर रहे हैं तो ट्रेनर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हाँ, और, और under, अंडर डॉक्टर्स गाइडेंस और फिजिशियन गाइडेंस और एक्सपर्ट्स गाइडेंस, वो बहुत जरूरी है।
ट्रेनर एंड यस, अगर वो भी अलाउ करते हैं कि you can do, and plus exactly वो भी पता होना चाहिए।
अच्छा, खुद से कुछ भी खा लेते हैं, प्रोटीन शेक खा लेंगे, स्टेरॉइड का कोई साइकिल ले लेंगे, कुछ उनको मालूम नहीं अपने बॉडी के बारे में।
हाँ, स्टेरॉइड्स, यस, एंड प्लस मुझे लगता है कि जैसे मैं भी वर्कआउट कर रही हूँ, 2-3 साल से कर रही हूँ, आई फील लाइक कि जब मैं पानी पी के करती हूँ तो आप काफ़ी कंफर्टेबल हो जाते हैं कहीं ना कहीं।
जी हम्म, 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 हम्म।
तो पानी का जो इंटेक है उसका भी कुछ
वो तो होना है।
हाइड्रेशन, हाइड्रेशन तो
ना कुछ, यस,
अच्छा, स्पाइसी और
ज़रूरी है,
हाइड्रेट नहीं होती है।
शुगर के प्लेटफॉर्म के जरिए आप बताना चाहते हैं कि ये औरतों में भी ये जो फैट चल गया वो भी अब एक्सरसाइज करके वो भी मसल्स बना रही हैं, बाइसेप ट्राइसेप्स बना के औरतें आ जा रही हैं।
You not for this.
बताइए अब कैसे गाएं उनके लिए कि चौधरी का चांद हो?
पर वो आपको लाइफस्टाइल भी ठीक रखनी है, खान पान भी ठीक रखना और एक्सरसाइज।
Exactly, both the things.
ऐसा नहीं कि आप एक्सरसाइज कर रहे हैं और उसके बाद आप फिर वो जंक खा रहे हैं, सब
खा पी रहे हो, जंक
वो तो
कुछ खा रहे हैं, तो उसका कोई
खा रहे हो, या
मतलब अजीबो गरीब शक्ल बना के आ गई, वही तो मैं कह रहा हूँ, सारे गाने जो उनके लिए लिखे गए हैं वो रद्द हो गए। अब तो बोल ही नहीं सकता, वो सख्त सख्त सी दिख रही हैं तो मर्दाना दिख रही हैं, सिक्स पैक आया तो औरतें बनाई।
नहीं, मसल स्ट्रेंथनिंग।
तो आप कुछ कहना, कुछ संदेश है आगरा वालों के लिए और तमाम महिलाओं के लिए, एक आखिरी सवाल।
आ, महिलाओं के लिए तो मैं यही कहना चाहूँगी, सबसे बड़ी बात तो यह है कि पिछले 10-15 साल में बहुत चेंज आया, ड्रास्टिक चेंज आया है। मैं हर लड़की को देखती हूँ, they have become career oriented.
हाँ,
मतलब हर किसी को एक करियर को लेकर जो उनके अंदर एक जुझारूपन है वो बहुत ज़बरदस्त है।
क्या?
लेकिन हमारी एज की महिलाएं जो हैं वो अभी तक थोड़ी सी दिग्भ्रमित हैं, मतलब आ, कुछ बहुत अच्छा काम कर रही हैं, कुछ अभी भी सोच रही हैं, मतलब कोई पर्पस नहीं है लाइफ का। एंड आई फील कि हर महिला के पास एक पर्पस ज़रूर होना चाहिए।
हम्म, हम्म।
बहुत खुशी की बात है आपको आपके फादर के नाम से जाना जाए, आपको आपके हस्बैंड, आपके बच्चों के नाम से जाना जाए, आपकी खुद की आइडेंटिटी का है।
वो बहुत मैटर करती है कि आपको जब आप ही के नाम से जाना।
आपसे एक आखिरी सवाल ये पूछना चाहूंगा कि आप जिस बिजनेस में हैं, small to medium to large scale में एस्केलेट करने के लिए संगठनों को क्या-क्या चुनौतियों का सामना करना पड़ता है?
देखिए, पहले हम लोग ट्रेडिशनल बिजनेस करते थे, तो, अ, ये जितने अब सिस्टम्स वगैरह आ गए हैं, तो अभी क्या हुआ कि हमारा काम काफ़ी बढ़ रहा था, तो बेटा बिजनेस में आया, तो पता किया हमने एक बिजनेस कोच हैं राहुल जैन दिल्ली में, तो उनको उनके पास ट्रेनिंग के लिए भेजा गया।
हम्म।
तो उन्होंने इतने सिस्टम्स हमारे यहाँ लगा दिए और उसके बाद जो डेवलपमेंट हुआ मैं आपको बयान नहीं कर सकता हूँ। मतलब बिजनेस ऑटो पायलट पे हो गया। उनके बिजनेसेस ऐसे होते हैं और एक ही उनका टारगेट रहता है, how to double your profit every year, and we are achieving it.
जी।
मतलब जो चीज़ें शायद आई आई एम में भी नहीं सिखाते होंगे या वो नहीं करते होंगे, तो मेरे दोनों बच्चे हैं, बेटा बेटी दोनों मेरे बिजनेस को ज्वाइन किया हुआ है उन्होंने, मेनली वही देखते हैं हम, तो they have done wonders in our business.
Fantastic, बहुत बढ़िया। ये सब बातें हो गई और जाने से पहले मतलब पूनम जी ने अभी तक कम से कम वो इख्तियार नहीं किया है कि जिम में जाके सख्त हो जाएं, मर्दाना हो जाएं और अब भी खूबसूरत हैं। तो इससे पहले कि आप आए और कुछ बोले, मैं इनके लिए एक गाना, एक लाइन गाना चाहूँगा और आप लोग साथ देंगे और आप लोग मानेंगे कि मैं जो कह रहा हूँ कि वो सही है। हम्म, जुल्फे हैं जैसे कांधों पे बादल झुके हुए, आंखें हैं जैसे मैं के प्याले भरे हुए, जाने बाहर तुम किसी शायर का ख्वाब हो,
हुए जैसे के भरे हुए शायर का ख्वाब हो, चौदहवीं का चांद हो, आफताब हो, तो भी हो तुम खुदा कसम लाजवाब हो।
चौदहवीं का चांद हो या आफताब हो, जो भी हो तुम खुदा की कसम लाजवाब हो। Thank you, thank you, thank you so much.
Thank you so much. You simply made my day. Oh my God, <laughs> I'm just speechless.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you,
Thank you.
Thank you so much.
thank you.
मैं एक बात और कहना चाहूँगी कि, अ, हर इंसान की डिज़ायर्स बहुत सारी होती है, लेकिन जो डेस्टिनी में होता है वही डिज़र्व करता है वो, लेकिन कभी-कभी डिज़ायर से ज़्यादा डिज़र्व कर लेता है जब वो उस पर काम करता है।
जी जी, बहुत खूब, बहुत खूब,
Thank you.
बहुत खूब।
Fantastic, thank you, thank you Poonam ji, thank you, thank you.
Doctor Sameer Bhati, please take your seat there. Can we have the memento, please? Sir, please be on stage.
Sir आइए, आइए जरा।
And I would like to call Prashant Jain also. Please join us on stage.
Thank you, thank you. आइए, किसको आना है? आइए, काहे शर्मा रहे हैं, कूद के आ जाइए।
Prashant Jain ji.
हाँ लीजिए। अच्छा, है योर सन? अच्छा, आप जरूर सरसों का तेल खाते हैं। हाँ।
और अब मैं मंच पे बुलाना।